किसान भाइयों, ये जो अभी आप अपनी स्क्रीन पर पौधा देख रहे हैं, ये पौधा है सफ़ेद चंदन का। जैसे कि आप सभी जानते हैं, सफ़ेद चंदन का पौधा जो है एक वन का पौधा माना जाता है और इस पौधे की खेती करके आप काफ़ी अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। अगर इसके बारे में अधिक डिटेल वीडियो आपको देखनी है तो हमारे चैनल पर उपलब्ध है, जाकर देख सकते हैं। आज मैं आपको सिर्फ ये बता रहा हूँ कि ये जो पौधा है, इस पौधे के अंदर जो होस्ट प्लांट है वो हमने लगा रखा है लाल घास, जिसको लाल सा प्लांट, लाल घास, लाल बादशाह, काफ़ी सारे नामों से इसको जाना जाता है। आज हमने ये होस्ट प्लांट आपको दिखाया है। अगर आपके पौधे के अंदर होस्ट प्लांट नहीं है लगा हुआ, अगर होस्ट प्लांट लगा हुआ है, कोई और होस्ट प्लांट आपने लगा रखा है जिससे कि ग्रोथ जो है आपके पौधे की अच्छी नहीं चल रही है, जैसा भी आप यहाँ देख सकते हैं हमारे जो पौधे की ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी चल रही है और नीचे तना देख सकते हैं, तना भी काफ़ी अच्छा जो है ग्रो कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इस ऐसे में जो है आप क्या कर सकते हैं, अपने पौधे के अंदर जो होस्ट प्लांट लगा सकते हैं। ये घास आपको आसपास के आपके कॉलेज वगैरह गार्डन में आपको जो है सड़क के किनारे जो है आपको लगी मिल जाती है हाईवे वगैरह पर। तो फ्रेंड्स, इस घास को आप लगाइए अपने पौधे के अंदर और साथ में एक बात का और विशेष ध्यान रखें कि चंदन के पौधे की जो निराई गुड़ाई है वो अधिक ना करें, समय समय पर करते रहें, लेकिन ऐसा नहीं है कि रोज़ ये आठवें दिन दसवें दिन इस तरह से ना करें बिल्कुल भी। यहाँ पे देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा घास फूस है यहाँ पे और इसके अंदर देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा है चंदन का पौधा। इसको ज़्यादा कुछ साफ़ सफाई की आवश्यकता नहीं होती है। शुरुआत में जब पौधा थोड़ा छोटा होता है तो थोड़ी आवश्यकता होती है, लेकिन अभी जो पौधा है हमारा ये देख सकते हैं लगभग ढाई फीट के करीब जो है हमारा पौधा हो चुका है और इसके ढाई फीट के हाइट के बाद जो है आपको किसी भी तरह की ज़्यादा साफ़ सफाई की ज़रूरत नहीं है, आप समय समय पर करते रहें वही काफ़ी है। और फ्रेंड्स, अभी जो है आप सभी के जो पौधे हैं वो ग्रोथ नहीं कर रहे हैं, तो उसके लिए मैं एक फुल डिटेल वीडियो अभी लाने वाला हूँ। उसमें कुछ दवाइयों के नाम मैं आपको बताऊंगा ताकि आपके जो पौधे हैं वो अच्छे से ग्रोथ कर सकें। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, आप अपने पौधे के अंदर अभी कूड़ी के खाद का इस्तेमाल करें, सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल ज़रूर करें। और ये जो आप होस्ट प्लांट है, ये वाले होस्ट प्लांट लगा दें अगर आपके जो पौधे छोटे हैं तो। अगर बड़े पौधे हैं तो दूर दूर जो है आप वो बड़े बड़े जो होस्ट प्लांट हैं, कैजोरीना हुआ, सरू हुआ, इस तरह के बहुत से होस्ट प्लांट है, मैंने बता रखा फुल डिटेल वीडियो में, आप वो देख लीजिए और वो होस्ट प्लांट लगाएं। अभी उसके बाद का जो कार्य आपको करना है वो मैं फुल डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा बना के, उसमें आपको दिखाऊंगा कि आपको क्या-क्या काम करने हैं। तो किसान भाइयों, उस वीडियो का इंतज़ार करें और आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि इस वीडियो का जो नोटिफिकेशन है आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।